कि हमारे कार्यक्रम अधिशासी शोभित शर्मा जी हमारे बीच मौजूद हैं।
शुक्रिया रुमान, बहुत प्यारा सा नमस्कार मेरे दोस्तों को।
Thank you sir.
Ji, youth mail का कार्यक्रम। क्या होता है रुमान, कुछ प्रोग्राम्स बहुत बहुत दिल के करीब होते हैं। ये कार्यक्रम उन्हीं कार्यक्रमों में से एक है। और आज हालाँकि मेरी तबीयत थोड़ी सी नासाज है, लेकिन जैसे एक वो बहुत पुराना गीत है ना कि तरसती निगाहों ने आवाज़ दी है, कुछ इस तरीके से, तो वो फिर उसमें कुछ ऐसे है जो वादा किया वो निभाना पड़ेगा।
Ji sir. Ji ji. जी।
तो जो वादा हम हर हफ्ते करते हैं उस वादे को निभाने के लिए पहुँचते हैं, तो आज उसी वादे को निभाने के लिए मैं यहाँ पर हूँ। जी, तो शुरू करते हैं क्योंकि समय हमारे पास रुमान कम है और आज शायद लेटर्स बहुत सारे हैं।
जी सर बिल्कुल। जी जी सर।
तो ये हमें डॉक्टर दीपिका महेश्वरी जी की तरफ से है, जो najibabad से हैं। रेस्पेक्टेड शोभित शर्मा जी, सादर नमस्कार। यह लेटर्स आपके प्रेजेंटर्स के लिए है। yubvani के सभी प्रेजेंटर्स अपने अपने जोन में बहुत सुंदर कार्यक्रम कर रहे हैं। सभी को हार्दिक बधाइयाँ। विशेषकर रुमान के लिए कहना चाहूँगी, उनकी चॉइस बहुत अच्छी है। मुझे उनका प्रोग्राम शुरू करने का अंदाज़ा बहुत पसंद आया। वह अपनी थीम के लिए बहुत ही अच्छी लाइन एंड लेंथ सेलेक्ट करती हैं। उनको बहुत बहुत बधाइयाँ। आवाज़ तो उनकी माशाअल्लाह बहुत अच्छी है। आवाज़ से जाना चाहूँगी मरियम की तरफ। उनकी आवाज़ खनकती हुई है, जो प्रोग्राम में एक रोमांच भर देती है। बहुत अच्छा प्रेजेंट करती हैं कार्यक्रम। उन्हें भी बहुत बहुत बधाई। नंदिनी प्रोग्राम के हर सेक्शन में उम्दा से उम्दा टेक्निक और एफर्ट्स करती करने लगती हैं, जिससे उनका बह, कार्य बेहतर जिससे उनका कार्यक्रम बेहतर से बेहतरीन हो जा, होता चला जाता है। उनको भी बहुत हार्दिक बधाइयाँ। इसके बाद मैं वंशी वंशिका की तरफ आना चाहूँगी। उनकी आवाज़ बहुत अच्छी है। अपनी आवाज़ के दम पर वह कार्यक्रम में आकर्षित कर लेती हैं। कार्यक्रम का यह आकर्षण प्रोग्राम की शान है। अपने कार्यक्रम की उनकी आवाज़ के जादू में जान डाल देती है। बहुत बहुत बधाइयाँ इस नेचुरल क्वालिटी के लिए। हमें पूरी आशा है शोभित शर्मा जी के डायरेक्शन में yubvani की टीम najibabad Akashvani स्टेशन को उनके चरम ऊंचाइयों तक जरूर पहुंचाएगी।
बहुत बहुत शुक्रिया दीपिका जी इस प्यारे से समा इनफैक्ट मैसेज के लिए। क्या है कि मैं हमेशा ये बात कहता हूँ कि जब हमारे प्रोग्राम में स्पेसिफिक्स की बात होती है, हमारे जब लिसनर्स इस कार्यक्रम में पत्र भेजते हैं, संदेश भेजते हैं और वो स्पेसिफिक्स के बारे में बताते हैं कि कौन सी चीज़ अच्छी लगती है, तो बहुत खुशी होती है। रुमान आपको बधाई, इन्होंने आपको स्पेशल बधाई दी है, साथ में इन्होंने मरियम को भी सराहा है, तो मरियम आपको बधाई और बाकी और सब लोगों को इन्होंने कहा है, तो सभी लोगों को बहुत बहुत बधाइयाँ।
जी सर।
दीपिका जी आप ऐसे ही हमारे कार्यक्रम सुनती रहिए। वंशिका का नाम मैं भूल गया था, वंशिका आपको भी बहुत बहुत बधाई।
एक बार सर मेरी साइड से भी थैंक यू दीपिका जी।
जी अगला लेटर।
जी हाँ सर, नेक्स्ट लेटर सर आपको ये लेटर फिर से गेस करना होगा ये किसका है।
जी।
ये लेटर उनका है जो बोलते हैं बहुत गुड लगा।
बिल्कुल बिल्कुल, ये हर बार हम गेस करते हैं और जब गुड का जिक्र आता है तो हमारे गुड लिसनर हैं अनिल विनोचा जी मेरे हिसाब से रुमान जी।
जी सर। सर बिल्कुल। तो सर ये प्रोग्राम, ये वाला जो हमें लेटर आया प्रोग्राम में, ये है अनिल विनोचा जी का।
जी।
ये कहते हैं, शोभित शर्मा जी सादर नमस्कार। ग्यारह दस का यूथ मेल प्रोग्राम बहुत गुड लगा। सबसे बड़ी बात वंशिका सोती और रुमान की प्रोग्राम प्रस्तुति थी। आवाज़ कॉन्फिडेंस देखते ही बनता था और शोभित जी की उपस्थिति प्रोग्राम को चार चांद लगा देती है, सच दिल बढ़ा देती है। तेरह दस की लव स्टोरी बहुत प्यारी लगी। स्टोरी का नायक सुनील बहुत ही गुड जीवन दर्शन लिए था। गेम से प्यार, रेडियो से प्यार, एजुकेशन के बाद मम्मी के ताने से प्रेरणा लेना, जॉब करना, उनके कहने पर रिजाइन कर देना, शॉप करना और कॉलेज का प्यार ना मिलने पर फिर एक सॉन्ग से जीवन को संभाल लेना, बहुत ही गुड किरदार लगा। राइटर को बधाई और air najibabad का thanks इतनी गुड स्टोरी ए आर करने के लिए। गीत आपके नाम और गपशप अड्डा में सॉन्ग बहुत गुड प्ले किए गए। सत्रह दस को स्टोरी अधियोक्ता गुड लगी। जिस प्रेजेंटर ने आवाज़ दी बहुत गुड लगी। सबसे गुड बात ये थी आवाज़ को कई रूप में ढाला ढाला गया, जैसे ज़रूरत वैसे ही आवाज़ में बदलाव किए गए।
जी अनिल जी, बहुत बहुत शुक्रिया आपका एक बार फिर से इस गुड से मैसेज के लिए। और इन्होंने अभियुक्ता कहानी का जिक्र किया है, मेरे हिसाब से नंदिनी ने इसे प्रेजेंट किया था।
यस सर।
सुभद्रा कुमारी चौहान जी की ये कहानी है और उस समय की बहुत, उस समय की जो रीति रिवाज थे उनके ऊपर चोट करती हुई ये कहानी थी।
जी जी सर।
हमने इसीलिए इसे कार्यक्रम में शामिल किया था। अनिल जी बहुत बहुत शुक्रिया आपका हमारे प्रोग्राम को सराहने के लिए। और दूसरा इन्होंने लव स्टोरीज का जिक्र किया है, तो उसके लिए भी बहुत बहुत शुक्रिया।
जी जी सर।
इन्होंने राइटर को बधाई दिया जो उसके लेखक हैं, तो लेखक को हम भी बधाई देते हैं। और इस कार्यक्रम के माध्यम से बताते हैं कि आप में से ये वो एक लेखक थे। हम अपने लिसनर से उनकी लव स्टोरीज इनवाइट करते हैं। हम कहते हैं कि आपकी अगर कोई लव स्टोरी है तो वो हमारे, हमें भेजिए, हम अपने कार्यक्रम में उसे शामिल करने की कोशिश करेंगे। और जो ये वाली, जो ये वाली स्टोरी थी रुमान, इसमें सबसे अच्छी बात थी कि इसमें रेडियो को केंद्र में रखा गया था और किस तरीके से रेडियो या Akashvani के जो कार्यक्रम हैं वो कैसे लाइफ चेंज कर देते हैं, वो कहीं ना कहीं रहा।
जी जी सर। यस सर। सर जी सर, एंड में जो मतलब उनकी लाइफ को बदला है, लाइफ को संभाला गया है, वो भी रेडियो में बजे गाने के माध्यम से।
हम्म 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 हम्म। बिल्कुल, छोड़ दे सारी दुनिया किसी के लिए, सरस्वती सरस्वती चंद का गाना था।
जी जी सर।
तो बहुत बहुत शुक्रिया अनिल जी, ऐसे ही सुनते रहिए हमारे कार्यक्रम, हमें बताते रहिए आपको कैसे लग रहे हैं और हमारे प्रेजेंटर्स की हौसला अफजाई करते रहिए। धन्यवाद आपका। जी अगला लेटर रुमान।
सर नेक्स्ट लेटर जो आया है वो हमें बहुत दूर से आया है
अच्छा, कहाँ से?
और ये फर्स्ट टाइम आया है।
तो भाई इसे तो अभी रुक जाइए, इसे हम लेटर ऑफ the day बनाएंगे। <laughs> अभी अगला लेटर पढ़िए फिर।
सर नेक्स्ट लेटर आया है हमारे पास।
जी।
सर ये जिला मुरादाबाद ग्राम दुल्हापुर से आया हुआ है।
हम्म हम्म।
आ, ये लिखते हैं कि मोहम्मद फरमान, मोहम्मद सलमान, मोहम्मद गुलफान, मोहम्मद इरफान, मोहम्मद इसरार, नरगिस खातून, आपके कार्यक्रम बहुत अच्छे लग रहे हैं।
जी।
जब आपका प्रोग्राम भी यूथ मेल में आता है तो मैं और मेरे परिवार वाले सब सुनते हैं और ख़ास तौर ख़ास तौर कर में आस पड़ोस वाले भी सुनते हैं कि कौन सा प्रोग्राम है यह और कौन सा बताइए स्टेशन है। मैं बताता हूँ उन्हें कि Akashvani najibabad है।
जी, बहुत बहुत शुक्रिया। ये जो मेरे हिसाब से शायद ये लेटर भी पहली बार आया है रुमान इनका।
यस सर, ये ये लेटर भी पहली बार आया यूथ मेल में।
भाई बहुत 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 धन्यवाद आपका हमारे हमें लिखने के लिए। और बार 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 यही कहते हैं कि आपका जो इस तरीके के जो लिसनर्स हैं ना, जो हम जो खामोशी के साथ कार्यक्रम सुनते रहते हैं और अपनी प्रतिक्रिया किसी भी कारणों से नहीं भेज पाते हैं, तो ऐसे लिसनर्स को हम हमेशा मोटिवेट करते हैं, हम हमेशा चाहते हैं कि आप हमारे कार्यक्रम में शामिल हों। और बहुत बहुत एक बार फिर से आपका शुक्रिया हमारे कार्यक्रम को सुनने के लिए और फिर अपना संदेश भेजने के लिए। जी।
सर नेक्स्ट लेटर जो हमारे पास आया ये भी एक हमारे रेगुलर लिसनर हैं। ये लेटर आया हमारे पास मोहल्ला हलवाईयान शेरकोट बिजनौर से मोहम्मद वक्कार फरीदी, मोहम्मद इकबाल फरीदी, सितारा बेगम, नसरीन परवीन, रोज़ी परवीन, बिट्टू भैया, साजदा रानी, हीना कौसर जी का। आपको हमारा प्यार भरा सलाम। कैसी हैं आप रुमान परवीन और अंकिता जी और शोभित शर्मा जी? हम सब आपके रेगुलर लिसनर हैं, सभी प्रोग्राम सुनते हैं, पसंद आते हैं, जैसे गपशप अड्डा, गीत आपके नाम, लव स्टोरी, यूथ मेल आदि। एक गज़ल शायरी का प्रोग्राम शुरू करें प्लीज़, चुटकुले का प्रोग्राम शुरू करें। एक शिकायत है आपसे, आप सबको लेटर ऑफ the day बनाते हैं, आपने कभी मुझे नहीं बनाया, <laughs> ऐसा क्यों किया? क्या मैं सही नहीं लिखता?
वकार जी, अगर ये बात आपने सबसे पहले लाइन में लिखी होती तो शायद आज हम सोचते, लेकिन ये चूँकि होता क्या है ना कि लेटर ऑफ the day के जो पैरामीटर्स हैं, जो भी हम पैमाने निर्धारित करते हैं उसके लिए, वो आपके पास एक दूसरा क्राउन है। आप आप जो है ना एक दूसरे मायने में हमारे यहाँ के किंग हैं, आपको हम रेगुलर लिसनर कहते हैं। और यकीन मानिए कि जो ये रेगुलर लिसनर वाला जो तमगा है ये सबसे ज़्यादा शक्तिशाली है, सबसे ज़्यादा पावरफुल है, क्योंकि इसका मतलब ये होता है कि हम हमेशा जो आपके जैसे लिसनर्स हैं जो हमें हमेशा इनफैक्ट प्रोग्राम सुनने के बाद हमें अपने लेटर्स भेजते हैं, तो उनको तो हम फेहरिस्त में सबसे ऊपर ही रखते हैं। तो आपको तो लेटर ऑफ the day बनने की मेरे हिसाब से ज़रूरत भी नहीं है और आप ऐसे ही हमारे कार्यक्रम सुनते रहिए। होपफुली किसी दिन आपके लेटर में कोई ऐसी बात होगी जिसके लिए हमें हमारे जो पैरामीटर्स हैं वो रिवाइज करने पड़े मे बी, तो किसी दिन आपका भी लेटर ऑफ the day होगा। जी।
सर नेक्स्ट लेटर जो हमारे पास आया ये क्लब से आया है।
अच्छा, क्लब से आया, इसका मतलब ये मेरे हिसाब से मीरगंज से लेटर होगा, बरेली से।
जी जी सर, जी बिल्कुल।
जी।
ये लिखते हैं, कार्यक्रम यूथ मेल पेश करने वालों की खिदमत में एकता क्लब की ओर से प्यार भरा आदाब। सबको उल्फत से मरकज पे लाऊँगा मैं, एकता का दिया फिर जलाऊँगा मैं। Akashvani najibabad के yubvani के कार्यक्रम बहुत शानदार चल रहे हैं और कार्यक्रम सुनने में मज़ा भी आ रहा है। Akashvani najibabad से जो प्रेजेंटर्स कार्यक्रम प्रस्तुत करते हैं, उनकी प्रस्तुति करने का अंदाज बहुत अच्छा है। आप यहाँ से समय समय पर जो भेंट वार्ताएँ आती हैं वह बहुत अच्छी लगती हैं, काफ़ी ज्ञानवर्धक होती हैं। मैंने जब से आकाशवाणी केंद्र पर श्री शोभित शर्मा सर की आवाज़ सुनी है, यकीन मानिए मैं आपके केंद्र के लगातार प्रोग्राम सुन रहा हूँ। आपका जो पत्रों के जवाब देने का अंदाज है वह काबिले तारीफ है। आपकी जो सोच है श्रोताओं के प्रति बहुत खूबसूरत है। और सर जो हम बोलते हैं ना वो ही अब इन्होंने भी बोला है।
बताइए।
हमारे हर दिल अजीज श्री शोभित शर्मा सर लेटर को, हमारे मैसेज को Akashvani najibabad के खिताब से नवाजा जाता है। आज मैं शोभित शर्मा सर को सुपरस्टार का खिताब देना चाहता हूँ।
वाह वाह वाह, क्या बात है जी।
अपने श्रोताओं के दिलों को जीता है, आप सुपरस्टार हैं। वाकई में।
अच्छा, हम हमारे लिसनर का नाम भी बताइए रुमान। वैसे तो मेरे हिसाब से इमरान शेख होंगे शायद।
जी हाँ सर, ये इमरान शेख हैं, एकता क्लब सिंधौली मीरगंज से।
इमरान जी, बहुत बहुत शुक्रिया, आपने जिस खिताब से मुझे नवाजा है, <laughs> सुपरस्टार I guess है ना, सुपरस्टार।
Yes sir.
तो ब- देखिए, सुपरस्टार तो आप हैं सबके सब, जो भी हमें लेटर्स भेजते हैं वो सब सुपरस्टार हैं। और अ, अच्छी बात यह है कि जहाँ तक मेरा अ, मेरी जानकारी है, आप शायद इस समय बाहर रह के पढ़ाई कर रहे हैं, आपने लास्ट टाइम हमें बताया था। तो आप अपनी पढ़ाई पे ध्यान रखिए, अपनी पढ़ाई करते रहिए और हमारे प्रोग्राम सुनते रहिए, क्योंकि मुझे याद है इमरान जी, और मैं अपने सभी लिसनर्स के साथ ये बात साझा करना चाहूँगा, जब हमने शुरू में आकाशवाणी ज्वाइन किया था तो हमारे एक डायरेक्टर साहब थे, सरवत उस्मानी साहब, तो वो हमसे कहते थे, इनफैक्ट जब भी बच- और yubvani प्रोग्राम में और बाहर से लोग आते थे, स्टूडेंट्स आते थे, तो सबसे कहते थे कि बेटा ये जो मीडियम है ना, ये जो आकाशवाणी है, ये आपसे कुछ लेता नहीं है, आपको देता ही देता है। तो अब जब आप कार्यक्रम सुनते हुए अपनी पढ़ाई करते हैं, कई बार ऐसे ऐसे कार्यक्रम आते हैं हमारे आकाशवाणी से, दिल्ली से बहुत अच्छे अच्छे कार्यक्रम प्रसारित होते हैं, तो आप उनको सुनेंगे, आपकी पढ़ाई में भी आपको हेल्प मिलेगी। और जहाँ तक हमारे najibabad के yubvani कार्यक्रम का सवाल है, तो इसे भी सुनते रहिए और हमें अपने सुझावों से, अपनी जो भी कुछ कमियाँ भी रह जाती हैं उनसे सबसे अवगत कराइए। बहुत बहुत शुक्रिया आपका। जी, अगला लेटर।
सर नेक्स्ट लेटर हमारे पास आया है। कार्यक्रम यूथ मेल के प्रस्तुतकर्ता जनाब शोभित शर्मा सर और आपके सहयोगी साथी को मेरा प्यार भरा आदाब। सर ये एक शायरी लिखकर भेजते हैं।
अच्छा।
लुट गया दिल का नगर कुछ इस कदर, धुंध थी छाई ना आया कुछ नजर। बेबसी पे हम तो बस रोते रहे, रब हमारे हाल से था बेखबर। yubvani के सभी प्रेजेंटर्स और सभी सेगमेंट सुपरहिट चल रहे हैं और सभी कार्यक्रम बेहद पसंद आ रहे हैं। 11 तारीख का यूथ मेल सुनो, जिसमें मेरा खत शामिल हुआ और संतोषजनक पत्रों के जवाब दिए।
जनाब शोभित सर ने। चौदह तारीख का गीत आपके नाम सुना, कार्यक्रम होस्ट किया वंशिका जी फरानाज साहिबा ने। सत्रह तारीख का कहानी के उस पार खेल खेल में प्रस्तुति रही नंदिनी माहेश्वरी और उज़मा साहिब की। सभी प्रेजेंटर्स की आवाज़ दिल में घर कर जाती है। सभी प्रेजेंटर्स को अच्छे कार्यक्रम प्रेजेंट करने के लिए दिल से बधाई। और सर ये एक संदेश भी भेज रहे हैं।
जी।
बदलते मौसम की वजह से खांसी, जुकाम और डेंगू मलेरिया जैसी बीमारियों से बचने के लिए हमें साफ सफाई का विशेष ध्यान रखना है। मच्छरों से बचने के लिए मच्छरदानी का उपयोग करें। कोई भी दिक्कत होने पर लापरवाही ना बरतें, डॉक्टर से सलाह लें और स्वस्थ रहें। और सर ये मैसेज भेजने वाले आप समझ ही गए होंगे संदेश।
जिशान वारसी, बहुत बहुत शुक्रिया जी जिशान आपका बहुत बहुत शुक्रिया।
वारसी क्लब, जिशान वारसी अंदाज।
इन्होंने साथ में एक ड्राइंग बनाई है जैसे कि हमेशा बनाते हैं, और इस ड्राइंग को हम नज़रअंदाज इसलिए नहीं करते क्योंकि अ, अ, हमें मालूम है कि कितना वक्त लगता है इस तरीके के स्केच को ड्रॉ करने में। तो जिशान जी, इस संदेश के लिए, आपकी इस खूबसूरत सी ड्राइंग के लिए और आपके खूबसूरत से संदेश के लिए, मैसेज के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। आप हमारे कार्यक्रम सुनते रहिए, हमें बताते रहिए कि आपको कार्यक्रम कैसे लग रहे हैं। और जिन भी लोगों का इन्होंने जिक्र किया, वंशिका, फराह, इन सभी को भी हमारी तरफ से बधाइयाँ, नंदिनी को बधाई, उज़मा साहिबा को भी बधाई। और सुनते रहिए हमारे कार्यक्रम आप जिशान, और लिखते रहिए हमें।
सर अब वही वाला लेटर पढ़ने वाली हूँ मैं।
नहीं, उससे पहले एक और लेटर हमारे पास है रुमान।
अच्छा सर, हाँ बिल्कुल।
जी।
अगला लेटर हमें मिला है अनीता पंत की तरफ से। वो लिखती हैं, सेवा में श्रीमान शोभित शर्मा जी, आपको सबसे पहले हमारे परिवार की तरफ से सादर नमस्कार। हमें आपका yubvani कार्यक्रम और लोक रजनी कार्यक्रम बहुत ही लोकप्रिय लगता है।
सर लोक
लोक रजनी के ही अंतर्गत लोकगीतों में 9/10/2023 दिन सोमवार को अपने कविता चौधरी की आवाज़ में कुल की परंपरा और मर्यादा निभाए जाना वाला बेटी हमें बहुत ही अच्छा लगा और सुनीता महेश्वरी की आवाज़ में पानी में लहरें ले रही बेल सिंघाड़े की बहुत ही अच्छा लगा। अतः आपसे नम्र निवेदन है कि आप इन दोनों लोकगीत को दोबारा सुनवा दीजिए। आपकी अति कृपा होगी।
बिल्कुल अंकिता, अंकिता मैं आपको रोकना चाहूँगा। दरअसल इस लेटर में अनीता पंत जी ने हमें भेजा है, मेरठ से लेटर भेजा है।
जी।
अब चूँकि ये लेटर इसलिए ख़ास है हमारे लिए कि ये ना स्पीड पोस्ट से इन्होंने हमें भेजा है स्पेशली, और उसके बाद में इनका ये कहना था, क्योंकि मैं पर्सनली वाकिफ़ हूँ इनसे, इन्होंने मुझे कॉल भी किया था। इनका ये कहना था कि हम प्रोग्राम बहुत समय से सुनते हैं लेकिन हमें ये जानकारी नहीं है कि हम लेटर कैसे भेजें। तो हमने इन्हें सजेस्ट किया कि आप या तो व्हाट्सएप कर सकते हैं हमें, या फिर हमें ख़त भेज सकते हैं हमारे पते पर। तो उसके बाद इन्होंने ख़त भेजा है और उस, इसी ख़त में इन्होंने लोक मंजरी कार्यक्रम का भी जिक्र किया है। तो बेशक ये जो ख़त है हमारा, हमारा एक और स्पेशल प्रोग्राम होता है आपका पत्र मिला हर रविवार को, तो उसमें शामिल किया जा सकता है। अनीता जी बहुत बहुत शुक्रिया आपका हमें लेटर भेजने के लिए। प्रोग्राम सुनती रहिए और आप हमें व्हाट्सएप पे भी हमारे जो संदेश हैं भेज सकती हैं।